क्या आप देखते हैं कि मुझ में और उस स्पीकर में थोड़ा फर्क है, जो बाहर आप तक मेरी आवाज पहुंचा रहा है, आप कुछ फर्क देख रहे हैं, लेकिन फिलाल वो एक विस्तार है, है ना, जो भी मैं कहता हूँ, वो आप तक तब तक नहीं पहुंचेगा, जब माइक और स्पीकर काम नहीं करेंगे, तो यंत्र और गुड़ी भी ठीक वैसे ही हैं, पहुंचाने के सिस्टम, एक तरह से फिलाल मेरे बोलते हुए भी, अगर हम एक आवाज की बात करें, तो इसका अपना एक आकार है, हर आकार का एक तरह से एक जोमेट्रिक रूप होता ह अगर मैं अभी बोलूँ, फिलाल मेरे बोलते हुए, मेरे मुँ से तरंगे और आकार बाहर आ रहे हैं, हां? जब मैं एक छोटा बच्चा था, तो स्कूल की क्लास में जाकर बैठता था, तो ऐसा होता था, मुझे उनके मुँ से चीजें बाहर आती दिखती थी, पर मैं उन अपने दिमाग में फिर से ध्वनी का रूप नहीं देता था, मैं बस आकार देखता था, तो अभी भी मेरे मुँ से आकार निकल रहे हैं, ये माइक उन्हें पकड़ रहा है, और उन्हें एक बिलकुल अलग जियोमेट्रिक आकार में बदल कर, स्पीकर के पास भेज रहा है वहाँ ये फिर से एक अलग जियोमेट्रिक आकार में बदल रहे हैं, जो फिर से ध्वनी बनकर बाहर आ रहे हैं, देखिए फिलहाल इस मैक से जो वाइलेस मैक है, यहां से उस आम्पलिफायर तक और आम्पलिफायर से उस स्पीकर तक अलग-अलग जियोमेट्री है हाँ अलग-अलग आकारों वाली तरंगे है ये ध्वानी नहीं है ये ध्वानी है लेकिन वैसी ध्वानी नहीं है जैसी आपके कान सुन सकते हैं वरना जो मेरे पास मौजूद ट्रांस्मिटर से एम्पलिफायर तक जा रहा है इसलिए इसे फिर से एक ऐसे जोमेट्रिक आकार में बदलना होगा जो आप सुन पाएं यानि वो आकार जो फिलहाल आपके अनुभव में ध्वानी है इसी तरह से देवी एक तरह का जोमेट्रिक आकार है संचार एक अलग तरह का जोमेट्रिक आकार है और आप जैसे उसे ग्रहन करते हैं, जो तरीका या जिस साधन से आप उसका भोध पाते हैं, उसका जोमेट्रिक आकार अलग है, लेकिन जो पहुँचाया जा रहा है वो एक ही चीज है, मैं ये माइक, ये ट्रांस्मिटर, वो रिसीवर, वो अम्प्लिफायर, वो स्पीकर, ब अलग कि ये सभी अलग-अलग चीजे हैं, फिर भी वही पहुचाया जा रहा है, जो मैं बोल रहा हूँ, मान लीजे, कही न कही रास्ते में, या तो ये ट्रांस्मिटर, वो रिसीवर, या अम्प्लिफायर, थोड़ा शरारती हो जाए, और एक अलग जोमेट्रिक आकार भी जिजने लगें, और वो न भीजें जो मैं बोल रहा हूँ, फिर ये अपना ही प्रवचन करने लगेंगे, या आप जो भी कहें, मैंने कभी नहीं सोचा कि मैं प्रवचन कर रहा हूँ, बस अभी, तो उससे कुछ और आवाजें आने लगेंगे, फिर ये एक भयंकर प्रक्र बन जाएंगी, क्योंकि मैं एक चीज बोल रहा हूं, वो कुछ और बोल रहा है, बहुत भयंकर है, ये सिर्फ इसलिए उप्योगी है, क्योंकि ये वही कहता है, जो मैं कहता हूं, बस उंची आवाज में, उंचा है, पर अलग नहीं है, तो फिलहाल, अगर आप अच्छे से शक्त है, देखिए ये भी एक यंत्र है, है न, यंत्र का मतलब है मशीन, क्या ये इनसानी सिस्टम में एक यंत्र नहीं है, ये सबसे जटिल यंत्र है, आप इससे बहतर नहीं बना सकते, आप अन्य यंत्र बना कर इसकी शमता बढ़ा सकते हैं, क्योंकि मैं बोल सकता हूं, तो एक माइक और ये पूरा सिस्टम मेरी आवाज को उंचा कर रहा है ये एक बहुत अच्छा यांत्र है ये एक मशीन है जो उंचा कर रही है तो इसी तरह से जो अलग-लग गतीविधियां हम करते हैं बोलना, कोई काम, चलना फिरना हमने इन सभी चीजों की शमता बढ़ा दिये उन अलग-लग साधनों या मशीनों के द्वारा जो हमने बनाई है असल में जो भी मशीन हमने बनाई है उसमें बस उसी चीज की बढ़ी हुई शमता है जो हम पहले से कर सकते हैं आपने कभी ऐसी मशीन नहीं बनाई जो कुछ ऐसा करे जो आप नहीं कर सकते, आप धर्ती से मिट्टी उठा सकते हैं, तो आपने एक Earth Mover बनाया, जो 10 तन मिट्टी उठाता है, आप बोल सकते हैं, तो माइक है, टेलिफोन है, हर तरह का फोन है, आप देख सकते हैं, तो दूरबीन है, माइक्रोस्कोप है, हर तरह उन्हीं चीजों को बहतर करने के लिए, हमने साधन और मशीने बनाई हैं, तो देवी, एक खास तरह की मशीन है, देवी भक्तों को ये पसंद नहीं आएगा, सद्गुरू ऐसा मत कहिए, देवी, मैं लोगों से कहता रहता हूँ, लोग विरोध करते हैं, जब भी मैं ध्या पानलिंग या देवी को उपकरन कहता हूँ, वो कहते हैं, सद्गुरू प्लीज, ये ऐसा है, जैसे मैं किसी ऐसी चीज के खिलाफ बोल रहा हूँ, जो उनके लिए पवित्र है, वो ये नहीं समझते, कि इन चीजों को बनानी के लिए मैंने अपना जीवन लगाया है, उन् के लोगों को आश्रम आना चाहिए, मैं आपको प्लम्बिंग का काम दूँगा, मैं बिजली का काम नहीं दूँगा, क्यूंकि उससे बात वहीं खत्म हो जाएगी, अगर आप बिना उपकरणों के बिजली का काम करेंगे, तो एकदम से मेरा मतलब है आपको उसका नहीं मिलेगा, प्लम्बर का काम ठीक है, प्लम्बिंग का काम, पर बिना पाने के, बिना चर्खी के, बिना चैन चर्खी के कुछ नहीं, अपने हाथों, नाखूनों और दांतों से, आप आश्रम में तीन दिन प्लम्बिंग का काम कीजिए, तीन दिनों में आपकी उंगलि पड़े में जखम हो जाएगा और आपका मुँँ ऐसा होगा, क्यूंकि पाइप खोलने की कोशिश में हर जगा जखम हो जाएंगे। तो अगर तीन दिन बाद मैं आपको एक पाना दूँ, तो क्या आप उस पाने की पूजा करेंगे या नहीं? आप पका उस पाने की पूजा करेंगे है न? तो इस तरहां पाना भगवान बन जाता है, हाँ पाना भगवान, क्यूंकि इस देश में हम पाने की पूजा करते हैं, हम एक लोहदंड की पूजा करते हैं, कार की पूजा करते हैं, हम बिजली के स्विच की पूजा करते हैं, हर सराहना कर रहे हैं कि इन ही यंत्रों ने हमें धर्ती पर सबसे प्रमुख बनाया है आप एक कुत्टे जितने तेज भी नहीं भाग सकते हां आप एक कवे की तरह उड़ नहीं सकते कवे को छोड़िए आप एक मच्छर की तरह भी नहीं उड़ सकते इस धर्ती के हर दूसरे प्राणी की तुलना में, आप वाकई कुछ नहीं है, अपने आप में, लेकिन, हमें उपकरण बनाना आता है, हमने कई तरह की उपकरण हैं, इसलिए हम धर्ती पर सबसे शक्तिशाली बनें हमें सबसे विक्सित प्राणी माना जाता है मैं चाहता हूँ कि आप इंसान को किसी भी उपकरण के बिना देखे कोई भी जानवर ये नहीं सोचेगा कि आप सबसे विक्सित है हाँ या ना? हाँ कोई भी जानवर या प्राणी आपको उंचा मानने के बारे में नहीं सोचेगा सिर्फ इसी लिए कि आप एक सरल डंडे से औजार बना सकते हैं जिससे आप किसी से लड़ सकते हैं उसके बाद आज हम कई कई ज्यादा चीजें बना चुके हैं जिसे हम आज तकनीकी कहते हैं वो सिर्फ इसी वज़े से हैं तो देवी एक तरह की मशीन है लेकिन कोई भी चीज अगर कुछ ऐसा कर सकती है जो आप खुद नहीं कर सकते तो आप स्वभाविक रूप से उसके आगे जुखते हैं है न? क्या आप अपनी कार जितना तेज भाग सकते हैं? मैं पूछ रहा हूँ जब तक कि आप बेकार ड्राइवर ना हो तो लोग बैठकर कार के आगे जुखते हैं शायद आज वो डर की वज़े से जुख रहे हैं यानि अगर वो ऐसा करेंगे तो कार अच्छे से चलेगी वो अच्छे से नहीं चलेगी जब तक कि आप अच्छे से नहीं चलाएंगे ठीक है? आप कार के आगे जुखते हैं ये मानते हुए कि ये मुझसे ज्यादा कुछ कर सकती हैं आप लोग मेरे आगे ऐसे क्यों खड़े होते हैं? बस इसलिए कि आपने देखा है कि किसी आयाम में मैं आपसे ज्यादा कुछ कर सकता हूँ, हाँ? हाँ या ना? तो ये उपकरण है, गुरू भी एक उपकरण है. प्लीज इसका इस्तिमाल कीजिए, सिर्फ पूजा मत कीजिए. अगर आपके पास स्क्रूड्राइवर हो और आप साल में एक बार आयुद्ध पूजा कर लें, तो ठीक है. हर दिन अगर आप बस पूजा करें और इस्तिमाल ना करें, तो क्या फाइदा है? एक उपकरण के आगे जुकना चाहिए, क्यूंकि वो कुछ ऐसा कर सकता है, जो आप खुद नहीं कर सकते हैं. शरीर खुद एक उपकरण है. या तो आप इसे एक समर्थ उपकरण बनाएं, या दुख ही उपकरण. मन भी एक उपकरण है. आप या तो इसे एक जबरदस्ट उपकरण बना सकते हैं, या एक दुख ही उपकरण. लेकिन ये एक उपकरण है. तो देवी एक अलग तरह की मशीन या उपकरण है. उनका इस्तमाल कैसे करें? इसके तरीके हैं. कम्प्यूटर का इस्तमाल कैसे करना है? अगर आप ये ये और ये करते हैं, तो आप इस मशीन से जोड़ जाएंगे. और आप इसका इस्तमाल करके अपनी शमता बढ़ा सकते हैं, क्यूंकि फिलहाल मेरी आवाज उंची हो गई है, क्यूंकि मैं माइक नाम की इस मशीन का इस्तमाल कर रहा हूं. और ये माइक मूल रूप से मेरे लिए बनाया गया है. मैं जिस भी कॉन्फरेंस में जाता हूं, महिलाएं और पुरुष ऐसे माइक का इस्तमाल करते हैं, जो ऐसे बाहर आता है, जैसे उनके अलग से दान्थ हों. मैं अकेला ऐसा हूं. मैं अकेला आता हूं. प्रुष झालओेंस